Knowledge दुनिया की इस नए वीडियो पे आप सभी का स्वागत है इससे पहले हम लोगोंने Strange Cars और Bikes के उपर वीडियो बनाये थे इसी दोरान आप लोगों में से बहुत सारे ने कमेंच पे हम लोगों को सजेस्ट किये Strange Cycle के उपर वीडियो बनाने के लिए दोस्तो, Cycle एक Cheap और Pollution Free Transport है जो इंडिया में भी काफी इस्तेमाल किया जाता है पर कुछ Companies और Inventors Cycles के डिजाइन में बदलाव करते करते कुछ ऐसी Cycles का डिजाइन बना डाले जो देखने में काफी अजीब है आईए, आज ऐसे ही कुछ Cycles के बारे में जानते हैं लॉपे फिट वॉकिंग बाइक ट्रेड मिल को रस्ते पर ले जाने का आईडिया बले ही अद्भूत लग सकता है पर इसी आईडिया ने ब्रुइन बर्व मिस्टर को प्रेडित किया जो आज पूरे विश्व में मशूर है इलेक्ट्रिक बाइक और ट्रेड मिल का ये मिश्रन पैडिल्स की जगा इलेक्ट्रिसिटी पे काम करता है इसको चलाने के लिए राइट पैड को प्लाटफरम पे रखकर लेफ पैड से इंपल्स लेना पड़ता है इसके सवारी को ऐसा लगता है मानो वो घर या जिंग पे ट्रेड मिल कर रहे है और ऐसे ही वो बाइक की स्पीड में 30 मिल से ज़्यादा की दूरी तै कर लेते है ये 7.2 फीट लंबा, 1.3 फीट चौरा और 3.9 फीट उचा है छे रंगों में पाए जाने वाली ये बाइक बैटरी से चलती है स्टील की सुरक्षा के साथ आप इसे 2,237 डॉलर में अपना बना सकते है लॉंगेस्ट बाइक निदिल लेंज की ये 117 फीट लंबी बाइक दुनिया की सबसे लंबी 100 फीट की लीमो के भी आगे निकल चुकी है सबसे लंबी बाइसाइकल बनाने की मिशन पे ये डर्ट साइकलिंग ग्रूप ने बहुत ज़ादा अलुमिनियम का इस्तिमाल किया है गिनिस वर्ल रेकॉर्ड में दर्ज होने जैसी ये बाइक सिर्फ दो पहियों पर चलती है और लंबाइ के कारण इसे चलाने के लिए दो लोगों की जरूरत परती है इस बाइक में स्टेविलाइजर्स और ट्रेनिंग विल्स मौजूद नहीं है और ये बाइक बिना मुरे सिर्फ सीधा ही चल सकती है इसकी सबसे खास बात है कि ये बिना किसी चेन सिस्टेम के ही चलती है और इते चलाने के लिए आपको बस इसके पीछे के पहियों के पैडल्स को स्पिन करना होगा ये एक सारकस यूनिसाइकल की तरह काम करती है चेन की गैर मौजदी की वज़े से इसमें दूसरे बदलाव करने परे जैसे की ट्राइंगलर एक्सिस की जगा यहां क्रैंक आर्म एक्सिस की मदद से पहियों को जोरा गया है बाइक चलाने वाला इसे पहले वील्स की द्वारा कंट्रोल करता है पैडल और गीर की ना होने की वज़े से बनाने वालों ने इस बाइक में वील्स को एक साथ लाया है जिसे रस्ते की कोई भी मुश्किल को आराम से पार किया जा सके अभी इसे ड्राइवर की हाइट की हिसाब से दो अलग साइजों में खरिदा जा सकता है इसका basic version 800 dollars में भी मिलता है जूलाई 2016 की presidential ride लंडन ने इससे पहली बार देखा गया इसकी सबसे अलग बात ये है कि इसमें tires नहीं है उसकी जगा इसके wheels एक जैसे दिखने वाले 6 running shoes से बने है traveler Steve Biggs ने इस running shoe bike को बनाया है bendy bike cycles मज़दार होती है पर folding bikes उससे भी ज्यादा मज़दार Kenneth Scott ने इस list में होश उराने वाली एक नई cycle जोर दी है वो है bendy bike एक ऐसी flexible bicycle जो pole में wrap की जा सकती है cycle के सारे हिस्सों को एक साथ लॉक करने के लिए इससा ही design किया गया था और अब इसे काफी छोटे स्थानों पर भी रखा जा सकता है bard of prey बाइसाइकल जहां आम बाइस में सवारी बैट कर चलाते है वहाँ इसे बीना लेटे नहीं चलाया जा सकता बनाने वालों का दावा है कि इस position में चलाने वाले की मेहनत और backbone पर पढ़ने वाला load दोनों ही कम हो जाता है इसके कारण backbone की समस्या वाले लोग भी इसका आनन्द उठा सकते है चलाने वाले की position स्विमर्स और उड़ते हुए पंची जैसी होती है लो सेंटर अफ ब्रैगिटी और aluminium बाडी के कारण ये काफी तेज चलती है 4,800 डॉलर की ये बाइक काफी अध्भूत है और चलाने वाले के लिए सुरक्षित भी है क्वीगल बाइक जर्मनी का कर्स्तिन बेटिंग की क्वीगल बाइक बहुती छोटा साइज में फोल्ड किया जा सकता है फोल्डिंग पोजिशन में इसकी साइज बस 55 by 40 by 25 cm होती है जो आसानी से कहीं भी फिट हो जाता है इस कमपनी का दावा है कि क्वीगल दुनिया की सबसे कॉम्पैक्ट फोल्डिंग बाइक है इसकी वजन बस 8.5 kg है और इस बाइक को चलाने के लिए आपराइट पोजिशन में पैडल करना पड़ता है जो एक फिटनिस इससे इसका काम भी करता है ये बाइक 20 km पर आवर की स्पीड तक चल सकती है इसका पहला वील, फ्रेम और हैंडल सब साधरन है पर अगर कुछ अध्भूत है तो इसका पिछला वील जिसकी जगा पे इसके बनाने वालों में कही सारे मेटलिक एलिमेंट्स को मिला कर एक मकरी के पैर जैसा आकार दिया है इस बाइक में 450 मेटलिक एलिमेंट्स और 120 से ज़्यादा प्लास्टिक फ्लक्स लगाए गया है इस बाइक को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा समय लगा सिर्फ फ्लैट सर्फेस में चलने वाली ये बाइक मार्केट में तो नहीं पर कही सारे एक्जिविशन्स में देखी गई है इस अजीब बाइक का आकार बाइक कम और लॉन फार्निचर जैसा ज़्यादा लगता है इस बाइक के शुरुआत एक ठटेरा या टिंकर की प्रोजेक्ट से हुई जो अन्य बाइक के टुकरों को जोर कर बनाई गयी थी आज यूएस, यूके और आस्ट्रेलिया में इसके सबसे अच्चे वर्शन्स बनाई जाते है इस बाइक के कहीं अद्भूत शारिडिक लाप भी है जैसे की शारिडिक वजन का प्रॉपर डिस्ट्रिग्यूशन इसमें पीट, हाथ और कंधे की पोजिशन बहुती आरांदायक होती है पूरा शरीर एक रिलेक्स आकर में कुछ इस तरह होता है कि लंबे सफर के बाद विठकान महसूस नहीं होती एरवाला, एटा ये साइकल दुनिया की सबसे तेज हुमेन पावर्ड वेहिकल के नाम से जानी जाती है हाईवेस पे चलने वाली गाड़ी जैसी तेज इस साइकल की स्पीड 90 माइल्स पर आवर तक पहुँचती है पीछे छोरते हुए अपने स्पीड का नया वर्ल्ड रेकर्ड बनाया 198 वाट से भी कम पैडल पावर इसे 56 माइल्स पर आवर की स्पीड देती है जो इसे किसी भी एक्जिस्टिंग ट्रांस्पोर्टेशन टेकलोजी से जाधा स्पीड देती है बहुते कम ग्राविटी सेंडर वाली ये एडा नॉर्मल बाइक से तीन गुना तेज भागती है चलाने वाला पीट को पीछे करके बैठता है जिसके कारण बोडी प्रेशर कम होकर स्पीड बढ़ जाती है ड्राइवर्स सरक देखने के लिए बाइक के दो ओवल शेल्स पर लगे दो वीडियो कैमेराज का इस्तेमाल करते है इसकी बनाने वालों ने अजीब बाइक्स बनाने के नए ट्रेंड को अपनाते हुए इसे डिजाइन किया था जमीन और आस्मान में चलने वाली ये तीन वील्स की बाइक में एक टरबाइन, एक इंजिन, एक पैराग्लाइडिंग जैसी विंग है जो आप ड्राइवर की पीछे एक बैग में लेकर चल सकते है इसे चलाने वाला नॉर्मल पैडल्स और विल्स के साथ इसे जमीन पर चला सकता है और मजबूत इंजिन का इस्तेमाल करके हवा पे भी इसके लिए राणवे की भी जरूरत नहीं परता पैराग्लाइडिंग विंग ही सारा काम करते थी हो 74 पाउंड के वजन की ये बाइक एक मील उचाई और 24 मील पर आवर की स्टीड तै करती है और आप इसे 4800 डॉलर में खरीच सकते है बायोनिक रुनर्स ये एक ऐसी बाइक है जो दौर ये रानिंग की नकल करती है इसलिए इसमें सवारी के लिए कोई सीट नहीं है पर चलाने वालों की साफधानी के लिए इसमें खास सुविदाय है जो खराब रस्तों में चलने की तकलिफ मिटाती है ट्रेनिंग मिशीन जैसे दिखने वाली ये ऐलुमिनियन फ्रेम की बाइक को आसानी से मोड कर किसी गारी के ट्रंक में रखा जा सकता है इसका वजन करीब 40 पाउंड है और इसकी कीमत 890 डॉलर से लेकर 1800 तक है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ अगर आप नॉलेज दुनिया की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लिजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको सबसे पहले मिले कोई सवाल या सुजाओ हो तो हमें कमेंड में जरूर बताईए झाल को तो हमें तो हमें के लिए्योटा है